Hello friends, welcome to our new video of Tata Motors. तो फ्रेंड्स, TATA Motors से रिलेटेड बैक टू बैक हमने जो है आप लोगों को जो भी रिसेंट अपडेट्स थे, जो की सक्सेसेस थी TATA Motors की, उनके बारे में सारी डिटेल्स अपडेट की है। आज भी एक बहुत बड़ा अपडेट निकल के आया है जो एक आवर पहले ही आया है, जिसके बारे में मैं आप लोगों को यहाँ पे इस वीडियो में डिटेल्स बताऊंगा। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट फ्रेंड्स आप लोगों के लिए, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो और अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोगों के लिए एक छोटी सी रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिसके लिए आपको सिर्फ एक सेकंड लगेगा वो बटन हिट करने के लिए। उतनी हेल्प तो आप कर ही सकते हो फ्रेंड्स। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। TATA Motors का अगर हम पिछले वन मंथ का डेटा उठा के देखेंगे तो आप देख सकते हो 514 से लेके चार सौ चौपन रुपीस तक जो है इसमें कंटिन्यूसली हमें गिरावट देखने को मिली है। वन ईयर का भी चार्ट अगर देखोगे आप तो इसने हाई बनाया था नियर बाय 536, जो कि 268 से था। तो अच्छे खासे रिटर्न ये शेयर ऑलरेडी दे चुका था। तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग की एक्सपेक्टेशंस थी और TATA Motors के जो रिसेंट क्वार्टर रिजल्ट्स थे, सेल्स तो बहुत अच्छा हो रहा है TATA Motors का, लेकिन जो है उस तरीके का जो है यहाँ पे प्रॉफिट कंपनी नहीं बना रही है। लेकिन TATA Motors का गोल है कि 2024 ईयर में वो डेट फ्री बनेंगे। तो TATA Motors का हमने दिसंबर में जो है क्वार्टर का जो डिटेल्स था वो देखा था, उसके बाद नवंबर का सेल देखा था, कार्स का सेल की बात कर रहा हूँ मैं, उसके बाद दिसंबर का देखा था, जैन का देखा था, और बैक टू बैक अभी जो है हमने रिसेंटली वीडियो में कवर किया था कि Hyundai को एसयूवी सेगमेंट में TATA Motors ने पीछे छोड़ दिया है और नंबर वन पोजीशन पे अभी TATA Motors जो है, है इंडिया में एसयूवी व्हीकल्स को, जो कि Hyundai की पोजीशन थी। अभी Hyundai सेकेंड नंबर पे चला गया है। तो एक घंटे पहले क्या अपडेट आया देख लीजिए आप। Tata Motors domestic sales raise 27% to 73,875 units in February. तो फ्रेंड्स फरवरी में भी जो है TATA Motors का सेल बहुत एग्रेसिव दिख रहा है हमें। 27% की ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है फरवरी मंथ में। तो जहां पे लास्ट ईयर की फरवरी की अगर हम बात करेंगे तो देखिए आप 58,000 के आसपास यूनिट सेल हुए थे, जो कि 73,875 है। तो फ्रेंड्स बैक टू बैक हर एक मंथ में TATA Motors का सेल्स जो है बहुत अच्छा हो रहा है और इन सारे सेल्स को कंसिडर करते हुए ऐसा डेफिनेटली लग रहा है कि जिस तरीके के मैनेजमेंट के प्लान है TATA Motors को 2024 में डेट फ्री बनाने का, वो एग्जीक्यूट हो सकते हैं शायद। रही यहाँ पे बाइंग प्राइस की बात, तो TATA Motors में और भी थोड़ा बहुत करेक्शन आ सकता है फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ी रैली कर चुका है ये शेयर। मैं चार्ट दिखाना चाहूँगा आप लोगों को उसके लिए। जब पैंडेमिक स्टार्ट हुआ था इंडिया में तो ये शेयर ऑलमोस्ट 67 रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा था और वहाँ से इसने 536 का हाई बनाया। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे 60 रुपीज़ भी आप, हम अगर 70 रुपीज़ भी अप्रोक्सीमेटली पकड़ के चलते हैं लास्ट 2020 से, तो सेवन एक्स से भी ऊपर के जो रिटर्न है TATA Motors ने दिए हैं उनके इन्वेस्टर्स को। तो डेफिनेटली इतना अच्छा रैली जब आता है, कोई भी शेयर सेवन एक्स, फाइव एक्स या टेन एक्स तक जूम हो जाता है तो डेफिनेटली वहाँ पे थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है, थोड़ा करेक्शन देखने को मिलता है और वही हमें यहाँ पे TATA Motors के साथ होता हुआ दिखा है। उसी की वजह से जो है हमें TATA Motors में अभी जो है थोड़ा बहुत करेक्शन एक्सपेक्टेड है। तो आप भी आपका एनालिसिस कीजिए और आप उस हिसाब से डिसीजन लीजिए कि क्या प्राइस आपको करेक्ट लगता है TATA Motors का, उस हिसाब से आप बाय कर सकते हो। क्योंकि मेरा एनालिसिस फिलहाल ये कहता है कि यहाँ पे हमें TATA Motors में और भी निचले स्तरों पे बाइंग करने का चांस मिल सकता है आने वाले कुछ मंथ्स में या बाय ईयर एंड ऑफ 2020 या फिर 2023 के बिगिनिंग में। तो अगर मुझे बहुत अच्छे खासे निचले स्तर पे TATA Motors का शेयर बाय करने का चांस मिलता है तो डेफिनेटली मैं उस पोजीशन पे बाय करना चाहूँगा, ना कि हायर रेंज पे बाय करके फिर शेयर गिर जाएगा तो मेरे लिए प्रॉब्लम हो सकती है या किसी भी इन्वेस्टर्स के लिए ऐसी केस प्रॉब्लम हो सकती है। तो प्लीज़ एनालिसिस कीजिए इन डेप्थ और इस वीडियो को आप एज अ रेफरेंस ले सकते हो कि किस तरीके के ग्रोथ्स जो है TATA Motors के रिसेंट्स में हमें देखने को मिले हैं और उसके हिसाब से हम इजीली कैलकुलेशन भी कर पाएंगे कि 2024 में अगर TATA Motors डेट फ्री बनता है तो किस तरीके की फाइनेंशियल कंडीशन उनकी उस टाइम पे रहेगी, तो किस तरीके से हम जो है लॉन्ग टर्म के लिए इस पर्टिकुलर शेयर में एंटर करें। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी friends. Thank you for watching this video.